Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
पडरौना, लग्न, गन्ना मूल्य, बच्चों की पढ़ाई सहित कई तरह की जरूरतें इन दिनों परवान पर हैं, लेकिन एटीएम ही नहीं, जिले की अधिकांश बैंक शाखाओं में कैश की कमी पड़ गई है। जनपद में SBI, PNB, Purvanchal bank, central bank of India सहित विभिन्न बैंकों की एक सौ चौरासी शाखाएं हैं, जिनमें से अधिकांश बैंकों की शाखाओं में जरूरत के हिसाब से कैश नहीं मिल रहा है। सबसे दयनीय हालत पूर्वांचल बैंक की है, जिसकी इक्यावन शाखाओं में जरूरत के हिसाब से पचास फीसदी कम कैश मिल रहा है। कमोबेश यही स्थिति सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और पीएनबी की शाखाओं में भी है। एसबीआई ने कैश की कमी न हो, इसलिए रिजर्व बैंक से कैश लाने के लिए सुरक्षा व्यवस्था की मांग कर दी है। वहीं अग्रणी बैंक के जिला प्रबंधक ने रुपए की कमी दूर करने के लिए रिजर्व बैंक से दो दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए की डिमांड की है। कैश की इस कमी के चलते किसान, छात्र, अभिभावकों के साथ साथ वे लोग अधिक भी ज्यादा परेशान हैं, जिनके घरों में शादी की तारीख नजदीक आ चुकी है। इन दिनों लग्न का समय है। लोग अपने बेटे बेटियों की शादी का सामान खरीदने के लिए परेशान हैं, क्योंकि पडरौना नगर में जहां विभिन्न बैंकों के करीब 35 एटीएम लगे हैं, लेकिन तीन चार बैंकों के एटीएम को छोड़ दिया जाए तो अन्य में रुपए नहीं मिल रहे हैं। किसी एटीएम में रुपए नहीं पड़ रहे हैं तो कोई खराबी के कारण नहीं खुल रहा है। किसान अपने खाते में आए गन्ना मूल्य भुगतान के लिए बैंकों का चक्कर लगा रहे हैं। इसी तरह विद्यालयों में शैक्षिक सत्र शुरू हो जाने के कारण अभिभावक अपने बच्चों के नामांकन, कापी किताबें और ड्रेस खरीदने को लेकर चिंतित हैं, क्योंकि एटीएम के साथ साथ बैंकों में आवश्यकता के अनुरूप रुपए नहीं उपलब्ध हो पा रहे हैं। जिले भर में विभिन्न बैंकों की एक सौ पचासी शाखाएं संचालित हैं। इनमें प्रमुख रूप से पूर्वांचल बैंक की छिहत्तर शाखाएं हैं, जिसमें से छप्पन क्षेत्रीय प्रबंधक कार्यालय पडरौना तथा शेष गोरखपुर के रीजनल कार्यालय के अधीन संचालित होती हैं। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की 28, पीएनबी की 25, एसबीआई की 20, इलाहाबाद बैंक की 7, बैंक ऑफ बड़ौदा की 5, एचडीएफसी बैंक की 5, आईसीआईसीआई की 2, कॉरपोरेशन बैंक की 2, कनाडा बैंक की 2, इंडियन बैंक की 1, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स की 1, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की 5, बैंक ऑफ इंडिया की 1, आंध्रा बैंक की 1, औद्योगिक विकास बैंक ऑफ इंडिया बैंक की 1, बैंक ऑफ महाराष्ट्र की 1, पंजाब एंड सिंध बैंक की 1, सिंडिकेट बैंक की 1, इंडियन ओवरसीज बैंक की 1, एक्सिस बैंक की 1, कोटक महिंद्रा की 1 और बंधन बैंक की एक शाखा शामिल है।
भारत सरकार कैशलेस सिस्टम को बढ़ावा दे रही है, लेकिन कैशलेस सिस्टम का एक प्रमुख माध्यम एटीएम सरकार की इस मंशा पर पानी फेरता दिख रहा है, क्योंकि 24 घंटे कैश देने का दावा करने वाले ATM any time teller machine system का शटर ज्यादातर समय बंद रहता है। अगर खुलता भी है तो अधिकतर एटीएम कैशलेस रहते हैं। चंद गिने चुने एटीएम के बाहर 50 से 100 ग्राहकों की लंबी लाइन लगी रहती है। पडरौना शहर में जहां 35 एटीएम है, वहीं ग्रामीण क्षेत्र के बाजारों में विभिन्न बैंकों के 214 एटीएम लगे हैं। बुधवार को पडरौना के HDFC, SBI, bank of Baroda सहित कई बैंकों की शाखाओं के आगे ग्राहकों की लंबी लाइन लगी रही। वहीं अन्य एटीएम यांत्रिक खराबी या कैश के अभाव में बंद थे। अग्रणी बैंक के जिला प्रबंधक एच कुशवाहा का कहना है कि एटीएम के साथ साथ बैंकों में भी कैश की कमी हो गई है, क्योंकि इन दिनों लग्न के साथ साथ बच्चों के एडमिशन का समय है। सेंट्रल बैंक की 28 ब्रांचों में से 15 से 16 ऐसी शाखाओं में कैश की कमी हो जा रही है, जो ग्रामीण क्षेत्रों में है। कैश की कमी दूर करने के लिए रिजर्व बैंक से दो दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए की डिमांड की गई है। शून्य एसबीआई की पडरौना स्थित मुख्य शाखा के डिप्टी मैनेजर अखिलेश्वर सिंह का कहना है कि अन्य बैंकों में कैश की कमी है, लेकिन एसबीआई चेस्ट ब्रांच होने के कारण अभी दिक्कत नहीं है। फिर भी स्थिति को देखते हुए रिजर्व बैंक से कैश मंगाने के लिए एसपी से मिलकर सुरक्षा मुहैया कराने की मांग की जाएगी। शून्य पीएनबी के डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर आरपी सिंह का कहना है कि लग्न का समय होने के चलते कैश की डिमांड ज्यादा बढ़ गई है, इसके अनुरूप कैश उपलब्ध नहीं हो पा रहा है, इसलिए एटीएम के साथ साथ बैंक में भी कैश की समस्या है। यह समस्या ग्रामीण क्षेत्रों की शाखाओं में अधिक है, क्योंकि वहाँ नेट बैंकिंग, एटीएम और पीओएस जैसी सुविधाएं नहीं हैं। शून्य पूर्वांचल बैंक की पडरौना शाखा के प्रबंधक एसपी मिश्र का कहना है कि इस बैंक के पास खुद का चेस्ट नहीं है। दूसरे इसमें ज्यादातर किसान ही खाता धारक हैं, जिन्हें इन द.